यह अत्यंत महत्पपुन आउसर है स्रेश्ट भारत निर्मान का विक्सित भारत 2047 तक का लक्ष यह सारे सपने ले करके यह सारे संकल्प ले करके आज अठारवी लोकसभा का प्रारंब हो रहा है विश्वकां सबसे बड़ा चुनाव बहुती शांदार तरीके से बहुती गवरोमे तरीके से संपन्ध होना यह हर भारती के लिए गर्व की बात है एक सो चालीस करोर देश वाजशों के लिए गर्व की बात है करीब 65 करोर से जादा मतदाताओं ने मतदान में हिस्सा लिया यह चुनाव इसलिए भी बहुत महत्वपुन बन गया है कि आज़ादी के बाद दूसरी बार किसी सरकार को लगातार तीसरी बार सेवा करने के लिए देश की जनता ने अवसर दिया है और यह अवसर शाट साल के बाद आया है यह अपने आप में बहुत बड़ी गवरोपुन घटना है साथियों जब देश की जनता ने तीसरे कारकाल के लिए भी एक सरकार को पसंद किया है मतलब उसकी नियत पर महर लगाई है उसकी नीतियों पर महर लगाई है जनता जनारदन के प्रति उसके समरपन भाव को महर लगाई है और मैं इसके लिए देश वास्यों का रदे से आभार व्यक्त करता हूँ गत्दस वर्ष में जिस परंपरा को हमने प्रस्थाबित करने का निरंतर प्रयास किया है क्योंकि हम मानते हैं कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है लेकिन देश चलाने के लिए सहमती बहुत जरूरी होती है और इसलिए हमारा निरंतर प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमती के साथ हर किसी को साथ ले करके माँ भारती की सेवा करे एक सो चालिस करोर देश वाजों की आशा आकांख्षाओं को परिपूर्ण करे हम सब को साथ ले करके चलना चाहते हैं सब को साथ ले करके सम्विधान की मर्यादाओं का पालन करते हुए मिर्णेयों को गती देना चाहते हैं अठारवी लोगसभा में हमारे लिए खुशी के बात है कि युवास सामसदों की संख्या अच्छी है और हम जब अठारा की बात करते हैं तो भारत की परंपराओं को जो जानते हैं भारत की सांथकृतिक विरासत से जो परिचीद हैं उनको पता है कि हमारे यहां अठारा अंक का बहुत सात्विक मुल्य है गीता के भी अठारा अध्याय है कर्म, कर्तव्य और करुना का संदेश हमें वहां से मिलता है हमारे हां पुराणों और उपपुराणों की संख्या भी अठारा है अठारा का मुलांक नव है और नव पुर्णता की गारंटी देता है नव पुर्णता का प्रतीक अंक है अठारा वर्ष की आयू में हमारे यहां मतादिकार मिलता है अठारवी लोगसभा भारत के अमरितकाल की इस लोगसभा का गठन वो भी एक सुप संकेत है साथियों आज हम 24 जून को मिल रहे हैं कल 25 जून है जो लोग इस देश के संविधान की गरीमा से समर्पित है जो लोग भारत की लोकतांत्री परमपराओं पे निष्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भुलने वाला दिवस है कल 25 जून को भारत के लोकतंत्र पर जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे हैं भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के सम्विधान को पूरी तरह नकार दिया गया था कि सम्विधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गए थे कि देश को जेल खाना बना दिया गया था कि लोगतंत्र को पूरी तरह दबोच दिया गया था इमर्जन्सी के ये पचाच साल इस संकल्प के हैं कि हम गवरों के साथ हमारे समिधान की रक्षा करते हुए भारत के लोगतंत्र लोगतंत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए देशवासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो पचास साल पहले की गई थी और लोग तंतर पे काला धबा लगा दिया गया था हम संकल्प करेंगे जिवन तलोग तंतर का हम संकल्प करेंगे भारत के समिधान की निर्दिश दिशा के अनुसार जन सामान्यकी के सपनों को पूरा करना साथियों देश की जन्ता ने हमें तीसरी बार मोका दिया है यह बहुती महान विजय है बहुती भव्य विजय है और तब हमारा दाईत्व भी तीन गुना बढ़ जाता है और इसलिए मैं आज देश वाचों के विश्वाद दिलाता हूं कि आपने हमें जो तीसरी बार मोका दिया है दो बार सरकार चलाने का अनुभव हमारे साथ जुड़ा है मैं देश वाचों का अज विश्वाद दिलाता हूं कि हमारे तीसरे कारकाल में हम पहले से तीन गुना जादा महनत करेंगे हम परणामों को भी तीन गुना लाकर के रहेंगे और इस संकल्प के साथ हम इस नए कारेभाल को देखर के आगे चल दा है मान्य सभी सांसंदों से देश को बहुत सी अपेक्षाए है मैं सभी सांसदों से आगरे करूँगा कि जनहीत के लिए लोग सेवा के लिए हम इस अवसर का उप्योग करें और हर संभव हम जनहीत में कदम उठाएं देश की जनता विपक्ष से अच्छे कदमों की अपेक्षा रखती है अब तक जो निराशा मिली है शायद इस अठारवी लोग सभा में विपक्ष देश के सामान्य नागरीकों की विपक्ष्टे नाते उनकी भुमिका की अपेक्षा करता है लोग तंत्र की गरिमा को बनाए रखने की अपेक्षा करता है मैं आशा करता हूँ कि विपक्ष उस पे खरा उतरेगा साथियों संदन में सामान्य मान्य नागरीकों की अपेक्षा रहती है डिबेट की डिजिलेंस की लोगों को अपेक्षा नहीं है कि नखरे होते रहे ड्रामा होते रहे डिस्ट्रिमंट होता रहे लोग सब्स्टन्स चाहते हैं स्लोगन नहीं चाहते हैं देशको एक अच्छे विपख्ष्ट की आवश्रकता है जिम्मेबार विपख्ष्टी आवश्रकता है और मुझे पक्का विस्वाज है कि इस अठारवी लोग सभा में हमारे जो सामसत जीत करके आये हैं वो सामान्य मानविकि इन अपेक्षाओं को पूरुन करने का प्रयास करेंगे. साथियों विक्षिद भारत के हमारे संकल्प को पूरा करने के लिए हम सब का दाइत्व है. हम मिल करके उस दाइत्व को निभाएंगे. जनता का विश्वास हम और मजमूत करेंगे. पचीश करो नागरिकों का गरीबी से भार निकलना एक नया विश्वास पैदा करता है कि हम भारत को गरीबी से मुक्त करने में बहुत जल्द सभलता प्राप्त कर सकते हैं और ये मानवजात की बहुत बड़ी सेवा होगी हमारे देश के लोग एक सो चलिस करो नागरिक परिश्व करने में कोई कमी नहीं रखते हैं हम उनको जादा से जादा आउसर जुटाएं इसी एक कलपना और हमारा एक सदन वो एक संकल्प का सदन बने हैं हमारी अठारवी लोग सभा संकल्पों से भरी हुई हो ताकि सामान ने मानवी के सप्न साकार हो साथियो मैं फिर एक बार विशेश करके नए सांसदों को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ सभी सांसदों का अभिनंदन करता हूँ और अनेक अनेक अपेक्षाओं के साथ आईए हम सब मिल करके देश की जनता ने जो नया दाईत्व दिया है उसको बखुबी निभाएं समर्पन भाव से निभाएं बहुत-बहुत धन्यवाद साथियों